लास्ट वीडियो में हमने देखा था अपाउच नुटीज के बारे में टाइपस अप एक्सपोर्ट के बारे में तो आज हम देखने वाले हैं एचस कोड तो आपको पता है एचस कोड क्या होता है बहुत सारे लोगों को अभी पता चल गया होगा क्योंकि GST आने के बाद एचसे नंबर आप यूज़ करने लगे हो अभी तो दोस्तों हम देखते हैं एचस कोड क्या होता है और उसका एक्सपोर्ट में यूज़ कैसे किया जाता है हाई दोस्तों आइम केडी सुष्मा एम आंत्रेपर्णर बिजनस कोच और एक्सपोर्टर अज़ आज आज हम दूरने के और इंपोर्टर को बताओगे कि आपके पास क्या कमोडिटी है और आप वो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो फर एक्जम्पल अगर मैंने बोला कि आइम सप्लायर अप ओनियन फ्रम इंडिया सो देन कुछ ऐसे हो सकता है कि शायद उस कंट्री में बैठने वाल इसलिए एचेस कोड यूज के जाते हैं और यूनिक इदेंटिफिकेशन नंबर फॉर एवरी प्रोड़ेक्ट इन कस्टम्स प्रोसीजर तो इसे ओनियन के लिए एचेस कोड क्या है अभी तो 07031010 तो अगर आपने अपके कस्टमर को ऐसे बोला कि आमें सप्लायर अप अंडर्स्टैंड वोट इस और प्रोड़ेक्ट तभी यह जो एचेस कोड है यह दुनिया में आप किसी के भी साथ अगर बोलते हो तो भी उस कस्टमर को या इंपोर्टर को यह भी पता है कि उसका मतलब वो प्रोड़क कौन सा हुआ तो अभी आपको समझा होगा एचेस को क्या है तो अगर आप एक्सपोड या इंपोर्ट कुछ भी करना चाहते हो तो भी आपको अपने प्रोड़क का एचेस कोड पता होड़ना चाहिए और एचेस कोड आपको कहा पर मिल सकता है तो आप डीज़ेप्टी के वेबसाइट पे भी जाके आपका एचेस कोड डून स हाँ एचेस कोड आप ढूंडोगे ताके आप एक्सपोर्ट के लिए पूरी तरे से रेडी हो चुके हो फो乾। तो हम नेक्स वेडियो में देख확n स्ट के लिए क्या क्या लाईसन्स लगते है प्मेंटज लगते है तो फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब के लिए Be ready to start your export journey with KD Sushma. Take action. Thank you so much.